जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है नीति वचन की पुस्तक, उसका तीसरा अध्याय और उसका दसवां वचन। तब तेरे भंडार बहुतायत से भरे रहेंगे और तेरे कुंड नए दाखरस से उमड़ते रहेंगे। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य वचन में अद्भुत सिद्धता है। महान है तू परमेश्वर, तो हमसे बहुत प्यार करता है। दोस्तों, वचन क्या है? परमेश्वर का वचन क्या है? परमेश्वर का वचन बहुतायत में सिद्धता को दर्शाता है। परमेश्वर का वचन हमारे अनु उसके अनुग्रह को दर्शाता है। परमेश्वर का वचन बताता है कि जो उसने कहा है वो होगा। उसके मुख से निकली हुई हर वाणी सत्य है। आकाश और पृथ्वी टल सकती है, लेकिन परमेश्वर का वचन नहीं टल सकता है। हालेलुया। यहाँ पर हम देखते हैं कि सारपत की विधवा के पास एलिया, जो परमेश्वर का नबी था, जिसने राजा अहाब के सामने ऐलान किया था कि जब तक मैं नहीं चाहूँगा तब तक बरसात नहीं होगी इसराइल में। हालेलुया। और वहाँ पर उसी क्षेत्र का हिस्सा थी वो सारपत विधवा, जो अपने बच्चे के संग रहती थी, जो बेचारी बहुत गरीब थी। हालेलुया। वो परमेश्वर को जानती थी, लेकिन अपनी मुसीबतों में इस तरीके से उलझी हुई थी, अपने दुखों में इस तरीके से उलझी हुई थी। यही करता है शैतान। शैतान आपको आपके दुखों में इस तरीके से उलझा देता है। शैतान आपकी आजमाइशों में इस तरीके से उलझा देता है, आपकी मुसीबतों में इस तरीके से उलझा देता है कि आप परमेश्वर को समझ ही नहीं पाते। आप परमेश्वर के निकले हुए वचन को, जिसके मुख से निकला वचन है, उसको ग्रहण ही नहीं कर पाते। और जब तक आप वचन को ग्रहण नहीं करेंगे तब तक वो वचन आपके जीवन में काम नहीं करेगा। क्या यहाँ पर लिखा हुआ है? पहला राजा सत्रह का आठ में नौ में, जब यहोवा ने उसके उससे कहा, आप उससे कहा, एलिया से कहा कि तब यहोवा का वचन उसके पास पहुंचा, उठ सिदोन के सारपत को जा और वहीं रह, देख मैंने वहां एक विधवा को तेरे लिए भोजन प्रबंध करने की आज्ञा दी है। ये एलिया को परमेश्वर ने ऐलान दिया कि मैंने सारपत की विधवा को बोल दिया है। लेकिन विधवा इस तरीके से मुसीबतों में उलझी हुई थी, अपने दुखों में, अपने शरीर की उलझनों में इस तरीके से उलझी हुई थी कि वो परमेश्वर को याद ही नहीं कर पा रही थी। कब परमेश्वर का वचन आप तक पहुंचेगा? जब आप प्रार्थना में रहेंगे। कब वचन, कब परमेश्वर को आप समझेंगे? जब आप परमेश्वर के करीब जाएंगे। अगर आप, शैतान आपको आपकी उलझनों में इस तरीके से उलझा देता है कि आप परमेश्वर के करीब ही नहीं जाते, आप प्रार्थनाओं में नहीं रहते। और जब आप प्रार्थनाओं में नहीं रहते, परमेश्वर के करीब नहीं जाते, तो परमेश्वर की मंशा क्या है, परमेश्वर के दिल में क्या है, परमेश्वर आपके लिए क्या चाहता है, परमेश्वर कैसे आपको इन दुखों से, इन मुसीबतों से निकालना चाहता है, उसकी योजना आपके लिए क्या है, ये आप समझ ही नहीं पाते हैं। और जब आप समझ नहीं पाते हैं तब आप पूरी तरीके से शैतान के चंगुल में आ जाते हैं, फंस जाते हैं मेरे दोस्त, और परमेश्वर से दूर हो जाते हैं।
एलिया नबी जब वहां पर पहुंचा और उसने कहा सारपत की विधवा को कि मेरे लिए रोटी ला, मेरे लिए पानी लेकर आ। वहां पर सारपत की विधवा ने कहा कि मेरे पास रोटी नहीं है, मैं यहोवा के जीवन की शपथ खाती हूँ, मेरे पास रोटी नहीं है, मेरे पास उतना ही रोटी है, उतना ही पानी है कि मैं और मेरा बेटा खाएं और मर जाए। यहाँ पर उदा यहाँ पर उदासीनता है, यहाँ पर फ्रस्ट्रेशन है, यहाँ पर निराशा है। यहाँ पर विधवा के द्वारा पता लगता है कि उसने अपने जीवन का अंत अंत करने की सोच ली है, वो जान गई है कि उसका अंत है। लेकिन परमेश्वर कहता है मैं आशा हूँ, मैं आशा हूँ, मैं जीवन हूँ, मैं ज्योति हूँ, मैं ही जल हूँ। जो मेरे पास आएगा, जो मेरे पास आएगा वो कभी भूखा नहीं होगा, और जो मुझ पर विश्वास करेगा वो कभी प्यासा नहीं होगा। लेकिन हम कब अपनी भूख को मिटाएंगे? जब हम उसके पास जाएंगे। हम कभी अपने कब कब हम होंगे तृप्त होंगे? जब हम उस पर विश्वास करेंगे। मेरे दोस्तों, अगर हमारा विश्वास कमज़ोर है, अगर हमारा हमारा विश्वास कमज़ोर है तो हम उसके पास कैसे जाएंगे और हम उसके वचनों के द्वारा अपने जीवन को कैसे तृप्त करेंगे? हम उसके वचनों को कैसे ग्रहण करेंगे? अगर हम ग्रहण नहीं करेंगे तो वचन काम नहीं करेंगे। पहला राजा सत्रह का चौदह में तब एलिया ने एलिया ने वचन कहा, यानी कि परमेश्वर का वचन एलिया के मुख से निकला। उसने कहा, क्योंकि इज़राइल का परमेश्वर यहोवा यूं कहता है, जब तक यहोवा भूमि पर मेंह न बरसाएगा तब तक ना तो उस घड़े का आटा समाप्त होगा और ना उस कुप्पी का तेल घटेगा। हे विधवा, तेरी मुसीबतों का अंत हो चुका है। हे भाई, आपकी मुसीबतों का अंत हो गया है, आपके दुखों का अंत हो गया है, आपकी निराशाओं का अंत हो गया है, क्योंकि परमेश्वर का वचन उसके मुख से निकल चुका है और वो वचन आपके लिए आशा लेकर आएगा। वो वचन आपके लिए हानि नहीं पर, परंतु लाभ लेकर आता है। इसलिए उसको सुनने की कोशिश करिए और उस वचन को ग्रहण करिए। जब हम उस वचन को ग्रहण करते हैं मेरे भाई, तो ही वो वचन हमारे जीवन में आशीष देता है। और यहाँ पर बताया गया है कि जैसे उस विधवा ने एलिया के मुख से परमेश्वर के वचन को ग्रहण किया, जब तक बरसात नहीं हुई उनका ना तो आटा समाप्त हुआ ना ही तेल समाप्त हुआ। मेरे दोस्तों, आज की सुबह अद्भुत है। इस चीज़ को जान लीजिए, इस चीज़ को मान लीजिए कि जब तक आप परमेश्वर के वचन को ग्रहण नहीं करेंगे तब तक वो वचन आपके जीवन में काम नहीं करेगा। परमेश्वर आपसे बहुत प्यार करता है। परमेश्वर के वचन से ये सृष्टि बनी है, परमेश्वर के वचन से ही प्रकृति बनी है। ये सृष्टि, ये प्रकृति आपका साथ कब देगी? जब परमेश्वर के वचन आपके अंदर होंगे। हालेलुया। आपकी सेवा में ये सृष्टि लगेगी, आप प्रकृति आपकी सेवा करेगी कब? जब परमेश्वर के वचन होंगे। हालेलुया। तो आइए हम दोस्तों आज ये अहद करते हैं और परमेश्वर से मांगते हैं और परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं और अपने आप को इस तरीके से बनाते हैं कि नहीं, आज से हम परमेश्वर के करीब रहेंगे, चाहे कैसी मुसीबत हो, चाहे कैसा भी दुख हो, चाहे कैसा भी बोझ हो, चाहे कैसा भी निराशा हो, हम परमेश्वर से दूर नहीं जाएंगे और परमेश्वर के वचन को सुनने की हम पूरी तरीके से अपने कोशिश करेंगे और सुनेंगे और उस पर ही चलेंगे। तब शैतान आपके जीवन में कुछ नहीं कर पाएगा, आपको रोक नहीं पाएगा। आइए हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से अद्भुत शिफा मांगते हैं, सुख मांगते हैं और बुद्धि मांगते हैं और शैतान को अपने जीवन से और सब सुनने वालों के जीवन से हम निकालते हैं आज्ञा देते हैं शैतान निकल जाए, ताकि परमेश्वर का हर वचन जो उसके मुख से निकला है, जो आशा है, जो जीवन है, जो सुख है, वो सब हमारे जीवन में काम करे। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से मांगते हैं, आमीन, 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 आमीन।